गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज जो विषय आपके सामने रखा है वो है पशुपालन, ठीक है? पशुपालन का जो पहला अध्याय चल रहा था हमारा प्रारंभिक अध्ययन, ठीक है? उसी में हम, ठीक है, लघु उत्तरीय प्रश्नों को देखेंगे। जो लघु उत्तरीय प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं उन पर चर्चा करेंगे। तो कुछ एग्जाम में पूछे जाने वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम लेके आए हैं, उसी को एक्सप्लेन करें, एक्सप्लेनेशन करेंगे उन्हीं का। तो पहला जैसा क्वेश्चन देख, देख रहे होगे आप, तो पशुपालन व्यवसाय की चार आवश्यकताएँ लिखिए, है ना। मतलब पशुपालन है ना व्यवसाय का क्या क्यों आवश्यक है हमारे लिए, तो चार पॉइंट आपको लिखना है, बताना है, ठीक है, एग्जाम में लिखने के लिए। तो पहला जैसे व्यवसाय आरंभ करने व बढ़िया प्रबंधन के लिए पूंजी की व्यवस्था, ठीक है। तो पशुपालन व्यवसाय अगर आप करोगे तो उससे क्या होगा, पूंजी की व्यवस्था भी हो जाएगी, ठीक है। मतलब उनका दूध जो प्रोडक्शन होगा तो उससे क्या होगा, पूंजी की व्यवस्था हो पाएगी, ठीक है। दूसरा है कुशल श्रमिकों की आवश्यकता, है ना, मतलब कुशल श्रमिक भी आपको चाहिए होंगे, ठीक है। पौष्टिक चारे व संतुलित राशन की आवश्यकता, है ना, पौष्टिक चारे और संतुलित राशन की आवश्यकता होती है, ठीक है। अगला जो बताया गया है उन्नत नस्ल के पशुओं की आवश्यकता, है ना, और उसके लिए कैसे नस्ल की आवश्यकता, उन्नत नस्ल के पशुओं की आवश्यकता होगी आपको, ठीक है। दूसरा प्रश्न बोला जा रहा है भारतीय अर्थव्यवस्था में पशुओं के योगदान के चार बिंदु लिखिए। मतलब भारतीय अर्थव्यवस्था में पशुओं का क्या योगदान है अथवा भारतीय अर्थव्यवस्था में पशुओं के तीन महत्व लिखिए, ठीक है। भारतीय अर्थव्यवस्था की बात हो रही है यहाँ पे, है ना, तो पशु क्या करता है भारतीय अर्थव्यवस्था में, किस तरीके से सहयोग देता है अपना। तो यहाँ पे पॉइंट लिया गया है पहला, पशुओं से प्राप्त कच्चे माल, जैसे दूध प्राप्त हो रहा है, मांस प्राप्त हो रहा है, ऊन, हड्डियाँ है, चर्म है, को परिष्कृत करने के पश्चात उसमें उनसे विभिन्न बेशकीमती उत्पाद तैयार कर राष्ट्रीय आय में वृद्धि की जा सकती है, ठीक है। तो और ये सारे कहाँ से प्राप्त हो रहे हैं, पशुओं से। तो इस तरीके से पशु ना राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में, भारतीय अर्थव्यवस्था में क्या कर रहा है, सहयोग कर रहा है, ठीक है। दूसरा पॉइंट है ग्रामीण क्षेत्रों में पशुधन से जुड़े उद्योग रोजगार सर्जन में अहम योगदान देते हैं, ठीक है। रोजगार सर्जन भी इससे हो रहा है, मतलब रोजगार प्राप्त हो जाएगा आपको, ठीक है। भारतीय कृषि कम यांत्रिक है, अतः अधिकांश कृषि कार्य पशुओं द्वारा संपन्न होते हैं, है ना। कम यांत्रिक है मतलब अभी भी हम खेती के लिए बहुत कम मात्रा में मशीनों का उपयोग करते हैं, है ना। और बाकी सारी चीज़ें किस पे डिपेंडेंट होती है, पशुओं पर ही डिपेंडेंट होती है। तो इस तरीके से पशु, है ना, भारतीय अर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण योगदान निभा रहा है, ठीक है। पशुओं से प्राप्त जैविक खाद कृषि उत्पाद में वृद्धि करता है, है ना। पशुओं से गोबर के रूप में हमको जैविक खाद प्राप्त होता है और उससे क्या होती है, कृषि उत्पादन में वृद्धि होती है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं।
चलिए अगला जो प्रश्न है हमारा वो है पशुपालन के क्षेत्र का अति संक्षिप्त विवरण दीजिए, है ना। पशुपालन के क्षेत्र का, है ना, तो पशुपालन व्यवसाय सीमा विस्तृत है ना। पशुपालन व्यवसाय की सीमा क्या है, विस्तृत है। इसके अंतर्गत निम्नलिखित गतिविधियां आती है। कौन कौन सी गतिविधियां आती है? तो भाई कृषि व्यवस्था के अनु अनुरूप पशुपालन, है ना। तो कृषि व्यवस्था किस तरीके की है उसके अनु अनुरूप क्या होगा, पशुपालन किया जाएगा। पशुपालन व्यवसाय को लाभप्रद एवं टिकाऊ बनाने के लिए प्रयास, ठीक है। तो टिकाऊ भी रहे और लाभप्रद भी रहे, इसके लिए प्रयास होता है। उत्तम किस्म के पशुओं का उत्पादन, है ना, जो उत्तम किस्म के पशु होते हैं उनका उत्पादन किया जाना रहता है। पशु प्रजनन की उत्तम विधियों के प्रयोग पर जोर एवं पशुओं से प्राप्त कच्चे माल को उत्कृष्ट विधियों से संसाधित कर अधिक आय कमाने के लिए प्रयास, ठीक है। मतलब उत्तम से उत्तम, है ना, नस्ल के पशुओं को प्राप्त करना एवं उनके द्वारा कच्चे माल का उत्पादन कर, ठीक है, आय को बढ़ाना। तो इस तरीके से हम उसको समझ सकते हैं। अगला प्रश्न लिया गया है, पशुओं से प्राप्त होने वाले व्यवसायिक दृष्टि से महत्वपूर्ण पांच कच्चे माल के नाम लिखिए, है ना। पशुओं से हमको कच्चा माल कौन सा प्राप्त हो रहा है, तो व्यवसायिक दृष्टि से, है ना, तो व्यवसायिक दृष्टि से कौन कौन से हैं, तो यहाँ पे इस तरीके से नाम दिए उनके। सबसे पहले ऊन, ऊन प्राप्त मिलता है हमको भेड़ों से, हड्डियाँ हैं, ठीक है, चर्म एवं खाल है, ठीक है, सींग एवं खुर तथा चर्बी। तो इस तरीके से पांच, है ना, व्यवसायिक दृष्टि से महत्वपूर्ण कच्चे मालों का यहाँ पे वर्णन किया गया है, ठीक है, जो नाल होती है ना, ठीक है। तो इस तरीके से अगला जो दिया है, वैक्सीन बनाने में पशुओं का क्या योगदान है, ठीक है। जो वैक्सीन बनाई जाती है उसमें पशुओं का क्या योगदान है, तो क्या योगदान बताया जा रहा है यहाँ पे, रोगों के संक्रमण से बचने के लिए मृत रोगाणुओं और पशुओं के शरीर में प्रवेश कराकर पशुओं के रक्त एवं सीरम से वैक्सीन प्राप्त किए जाते हैं, ठीक है। पशुओं से वैक्सीन का सर्वाधिक निर्माण भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान आई वी आर आई है ना, जिसका फुल फॉर्म हो रहा है, ठीक है, इज्जत नगर में किया जाता किया जाता है। यहाँ लगभग 40 से अधिक प्रकार के वैक्सीन एवं औषधियाँ बनाई जाती है। कितने प्रकार की? 40 या उससे अधिक वैक्सीन और औषधियाँ बनाई जाती है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, भारत में पशु प्रजनन से संबंधित चार समस्याओं को लिखिए, है ना। भारत में पशु पशु प्रजनन के लिए कौन कौन सी समस्याएं उत्पन्न होती है, तो उनका उपयोग अब उनको बताना है आपको। तो पहला दिया है उत्तम एवं संकर पशुओं की कमी, है ना। उत्तम हम संकर जो पशु होते हैं तो उनकी कमी है, ठीक है। पशुओं में बार बार गर्भपात होना, ठीक है, पशुओं का क्या हो जाता है, बार बार क्या हो जाता है, गर्भपात हो जाता है, तो ये भी एक समस्या है। पशुओं का बार बार ऋतुमयी होना एवं, ठीक है, ऋतुमयी हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद में प्रशिक्षित कार्यकर्ताओं की कमी, ठीक है, प्रशिक्षित कार्यकर्ताओं की भी क्या है, कमी है। तो ये चार कारण दिए गए थे भारत में पशु प्रजनन से संबंधित जो समस्याएं आई थी, तो कौन कौन सी समस्याएं हैं, तो ये चार समस्याओं को बताया गया है। तो आपको एग्जाम में भी इसी तरीके से आंसर देना रहेगा, इस तरीके से अगर क्वेश्चन पूछा गया तो, ठीक है। चलिए अगला जो प्रश्न लिया गया है वो है केंद्रित ग्राम योजना के कोई दो प्रमुख उद्देश्य लिखिए, है ना। एक केंद्रित ग्राम योजना थी तो उसके कौन-कौन से उद्देश्य थे, उन उद्देश्यों को बताना है आपको, ठीक है। तो कौन-कौन से उद्देश्य थे, दो बताए हैं, दो बताना है, यहाँ पे तीन दिए हुए, ठीक है, तो तीन भी पूछे जा सकते हैं। तो केंद्रीय ग्राम योजना निम्नलिखित उद्देश्य है उसके, ठीक है। पहला दिया है गायों एवं भैंसों की नस्ल सुधार प्रक्रिया को त्वरित करना, ठीक है, मतलब गाय और भैंस की जो नस्लें होती है तो उनमें सुधार करना एक मुख्य का ये था, उसका उद्देश्य था केंद्रीय ग्राम योजना का, ठीक है। सेंट्रल गवर्नमेंट की जो योजना चलाई गई थी गाँवों के लिए। उत्तम सांडों एवं उनके जनन द्रव्यों को सुरक्षित रखना, ठीक है, सांड उत्तम क्वालिटी के होना चाहिए, है ना। कृत्रिम गर्भाधान विधि द्वारा वांछित प्रजनन को बढ़ावा देना, है ना। कृत्रिम गर्भाधान मतलब, ठीक है, तो कृत्रिम रूप से गर्भ का धारण किया जाता है, है ना, गर्भ का स्थानांतरण किया जाता है, ठीक है। तो उसका भी एक क्या था, उद्देश्य था, ये भी महत्वपूर्ण उद्देश्य था, ठीक है, केंद्रीय ग्राम योजना का। तो इस तरीके से तीन उद्देश्य यहाँ पे बताए गए हैं केंद्रीय ग्राम योजना के, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगला प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न है भ्रूण स्थानांतरण तकनीक का नस्ल सुधार में क्या योगदान है, है ना। भ्रूण स्थानांतरण, है ना, भ्रूण स्थानांतरण मालूम है ना आपको, भ्रूण क्या होता है, ठीक है, जो नवजात शिशु का अंश होता है उसी को क्या बोलते हैं, भ्रूण, है ना। और उसके स्थानांतरण के लिए, है ना, कुछ तकनीकों का उपयोग कर सकते हैं, मतलब गर्भ को एक से दूसरे में क्या किया जाता है, ट्रांसफर किया जाता है, ठीक है, उसी को बोलते हैं स्थानांतरण करना, मतलब एक से दूसरे में उसको ले जाया है, ठीक है। इसका उत्तर दिया गया है भ्रूण स्थानांतरण तकनीक के अंतर्गत किसी उन्नत नस्ल के सांड से उन्नत नस्ल की गाय को गर्भित करने के पश्चात बने भ्रूण को किसी औसत नस्ल वाली गाय के गर्भाशय में प्रत्यारोपण किया जाता है, ठीक है, मतलब उत्तम सांड द्वारा, ठीक है, गर्भित किया जाता है और फिर वो गर्भ को किसी और में क्या किया जाता है, ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, ठीक है, भ्रूण स्थानांतरण तकनीक में। इस प्रकार के औसत गुण वाली गायों से उन्नत नस्ल के बछिया एवं बछड़े तैयार किए जाते हैं। नस्ल सुधार की यह तीव्र प्रत्यक्ष विधि है, है ना, बहुत ज़्यादा प्रचलित विधि है, तीव्र विधि है, ठीक है। तो इस तरीके से हमने कुछ क्वेश्चंस देखे, तो उनको, उन क्वेश्चंस को एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण माना गया है और ये बार-बार एग्जाम में पूछे जाते हैं।
ठीक है, तो आपको इसको अच्छे से लिखना है और इसकी अच्छे से तैयारी करना है। ठीक है, अगले वीडियो में हम कुछ अगले प्रश्नों को लेकर आएंगे आपके सामने। ठीक है, thank you.